नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका अपनी यूट्यूब चैनल इंपोर्टेंट में संतीब में दोस्तों डियलेट सेकेंड समिस्टर के अंतरगत मैट्स का ये वीडियो में अप्लोड कने जारा हूं समय बहुत कम बचा हुआ है एक ये दो दिन बाद ही आपकी परिच्छा शुरू हो जाएंगी तो दोस्तों वीडियो को पूरा ध्यान से देखें मैस में ऐसे मैं प्रेशनों को लेकर आया हूं ये आपका फॉल कोर्स चला है मैस का उसी के अंतरगत एक नया चेप्टर में लेकर आया हूं इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें ताकि एक एक प square तथा 5xy का गुड़ा करना है आपको तो इसको गुड़ा कैसे करेंगे एक da석 Friday एक 600 होगा और वाइ का गुड़ा गड़ा और नंबर नंबर का अलाग अलाग data देखे़ो 3 है इसमें 5 है तो तीन पचe हो गया पंदरा ठीक है तीन पचे हो गया आपका 15 और x square है इसमें और इसमें 1x है तो इसमें x square हो इसमें 1x है तो x की पावर 3 हो जाएगा इसमें 2x है इसमें 1x है अब y अकेला है तो y को अकेले लिख दिजिए 15x cube y इसका सही उत्तर होगा चले आगे देखते हैं अगला प्रशन है माइनस x square into 3ay minus 2 by 3 bx ठीक है माइनस और प्लस का थोड़ा विशेश ख्याल रखेंगे ठीक है अब इसमें minus 4 है इसमें minus 3 है इसमें minus 2 by 3 नंबर नंबर का गुड़ा होता है तो minus 4 into minus 3 into minus 2 by 3 तो समझे पहले इसको अलग गुड़ा करके देख लेते है 3 3 से कर जाएगा अब 4 2 जा 8 हो जाएगा अब इसमें है minus इसमें है minus तो minus और minus हो जाएगा प्लस अब plus और minus जब plus और minus का गुड़ा होता तो आएगा minus तो minus 8 आजाएगा नंबर का गुड़ा हो गया minus 8 तो minus 8 अब x और y और a भी इनका उड़ा कर लिजे तक इसमें 1x square है और यह रहा 1x इसमें तो x की power cube हो जाएगा अब इसमें a है a कहीं नहीं है आगे तो a लिख दिया single y, y single है तो y single लिख दिया अब b है तो b single है b लिख दिजे और x करता पहले ही हम इसमें गुड़ा कर चुके हैं तो इसका उत्तर आएगा minus 8x cube a y b समझ गे चलिए अगला प्रशन देखते हैं अगला प्रशन है 5x square y square z square multiply करना है minus 4xy cube z की power 4 देखे सबसे पहले number number का गुड़ा का लेजे इसमें देखे plus 5 है इसमें minus 4 है तो minus का जाएगा 254 चा 20 होता है अब इसमें x की power 2 है इसमें केवल x है मतलब x की power 1 है तो x की power हो जाएगा 3 अब इसमें y की power 2 है और इसमें y की power 3 है तो 2 और 3 हो जाएगा 5 2 plus 3 equal to 5 तो y की power हो जाएगी 5 अब इसमें देखे z की power 2 है इसमें z की power 4 है तो 4 plus 2 हो जाएगा आपका 6 ठीक है जब multiply करते हैं तो जो घात होती है वो आपस में जुड़ती है याद रखिएगा इसका उत्तर आएगा minus 20 x cube y की power 5 z की power 6 चलिए आगे देखते हैं इन सारे प्रशनों के उत्तर मैंने अपने वेबसाइट पर upload कर दियें आप वहाँ से जाकर सारे प्रशनों के उत्तर आप वहाँ से देख सकते हैं नीचे description में link है www.sarkaresechak.com पे चलिए आगे देखते हैं एक विद्याले में 4 x कच्छाएं हैं प्रतेक अच्छा में विद्यार्थियों की संख्या x की पावर 4 प्लस 2 x cube प्लस 4 x square प्लस 8 x तो पूरे विद्याले में छात्रों की संख्या कितनी होगी तो चलिए इसको अपनी copy पर हल करते हैं तो देखे विद्याले में कच्छाएं हैं प्लस 2 x cube प्लस 4 x square प्लस 8 तो टोटल विद्यार्थियों की संख्या विद्याले में कितनी होगी यह तो उसी तरह कोश्चन होगे कि ए विद्याले में कच्छा है 5 और प्लस 2 x cube प्लस 4 x square प्लस 8 अब इसको multiply कर दीजे 4 x का जब x की power 4 में गुड़ा करेंगे तो 4 x की power 5 इसमें x की power 4 है इसमें x की power 1 है तो दोनों को जोड़ दिया 4 प्लस 1 इकॉल टू 5 तो अब यह देखे अगला क्या है 4 x को 2 x cube से multiply करेंगे तो 8 x की power 4 आ जाएगा अब 4 x को 4 x की power 2 से multiply करेंगे तो 16 x की power 3 आ जाएगा अब 4 x को 8 से multiply करेंगे तो 4 x जा 32 और x 32 x तो इसका उत्तर आएगा 4 x की power 5 प्लस 8 x 4 प्लस 16 x की power 3 प्लस 32 x ओके जोस्तों समझेगे चलिए अगला प्रसन देखते है अगला प्रसन है 2 x square प्लस 3 x माइनस 7 गुडा करना है 5 x की cube प्लस 2 x square प्लस 3 x माइनस 4 देखे यह बहुत लंबा प्रोसेस है चलो इसको मैं copy पर करता हूँ ध्यान से देखेगा इसको देखे 2 x square का multiply पहले पूरे इसमें करेंगे फिर 3 x का multiply पूरे इसमें करेंगे फिर माइनस 7 का multiply पूरे इसमें करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं multiply करना 2 x इसमें multiply करेंगे तो आएगा 10 x की पावर 4 2 x का जब 2 x square में multiply करेंगे तो 4 x की पावर 4 आएगा 2 x square का 3 x में multiply करेंगे तो 6 x की पावर 3 जब 2 x square का माइनस 4 में multiply करेंगे तो आएगा माइनस 8 x square इसी तरह 3 x का multiply जब 5 x cube में करेंगे तो आएगा 15 x की पावर 4 3 x का multiply 3x का multiply जब 3x में करेंगे तो 339 x square 3x का multiply जब माइनस 4 में करेंगे तो आएगा माइनस 12x इसी तरह माइनस 7 का इन सब में multiply करेंगे तो आएगा माइनस 35x cube माइनस 14x square माइनस 21x प्लस 28 तो इन में जो x की पावर जिन में जिन में यह है यह है और बस दो है 4x की पावर 4 प्लस 15x की पावर 4 तो दोनों को जोड दिया दोनों प्लस के है तो 19x की पावर 4 आ गया अब x क्यूब यह है देखिए x क्यूब यह है x क्यूब यह है और x क्यूब यह है मतलब 6, 6, 12, 12, minus 35 तो 12, minus 35 होगया, minus 23, x की power cube अब x square आले देख लीजे तो x square वाला ये है, ये है और ये तो minus 8, plus 9x, plus 48 minus minus अलग जोड़ लीजे, plus अलग जोड़ लीजे तो 14, और 8, 22, और 22 में जब 9 घटाएंगे तो बचेगा आपका 13 तो जिन लगेगा बड़े का, तो minus 13x square ओके जोड़ चले आगे बढ़ते हैं, जो x के है x कौन-कौन से ये देख लीजे x है आपका, minus 12x, minus 21x दोनों minus के हैं, दोनों x के हैं तो जोड़ दीजे, 12 और 21, minus 33x और plus 28, समझ गया तो ये इसका उत्तर आ गया आप एक बार अच्छे से देख लीजे इन सारी फोटोस मैं अपनी वेबसाइट पर अप्लोड कर लूँगा आप वहाँ से जाकर भी देख सकते हैं अगला प्रेशन है, x प्लस 9 का होल स्कौाइर करना है तो x प्लस 9 का वही a प्लस b का होल स्कौाइर अला फर्मल लांगती a स्कौाइर प्लस b स्कौाइर प्लस 2ab तो देखे, x स्कौाइर प्लस 9 का एक स्कौाइर करेंगे तो 81 आएगा और 2ab करेंगे तो 2 into 9 into x तो 18x आ गया ओके दोस्तों चले अगला प्रसंद देखते हैं प्रसंद के साथ देखे एक कलम का मुले 2x-y है और इसी प्रकाट 2x-y कलमों का मुले गयात करना है दोनों का सिंपल गुड़ा कर देना है 2x-y 2x-y ठीक है इसमें देखे कौन सा फार्मुला बनना है a plus b और a minus b दोनों का मुल्टिप्लाई हो रहा है तो a square minus b square आ जाता था तो 2x square minus y square तो इसका उत्तर के आएगा 2x का whole square जब खोलेंगे तो 4x square minus y square 4x square minus y square इसका उत्तर आ जाएगा ठीक है प्रसंद के साथ का आगे बढ़ते है अगला प्रसंद है एक पुस्तक का मुल्ट 5x plus 1 है इसी प्रकार 5x minus 1 पुस्तक का मुल्ट ग्याद करना है इसी तरह इसमें भी दोनों को गोडा कर देना है और इसका फार्मुला भी वही बनेगा a plus b एक ब्रैकेट में a minus b एक ब्रैकेट में तो उसी तरह इसका जो उत्तर आएगा 25x square minus 1 आप लगा के देख लिजेगा match कर लिजेगा यही आएगा ओके दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं आगे प्रैस्ट एक्स प्लस 1 बाई x इक्वाल टू तो x square प्लस x square वन बाई x इसकी value बतानी आपको तो ऐसे प्रैस्टों में क्या करते हैं सीधा आप इसका square कर दीजे 2 square कर दीजाएगा 4 और उसमें 2 minus कर दीजे इसमें 2 minus कर दिया आगे आपको उत्तर 2 देखे तो इसका उत्तर आएगा x square प्लस 1 बाई x square का उत्तर आएगा 2 आप करके देख लिजेगा यही उत्तर आएगा अगला प्लस ने सर्व समिकाओं का प्रयोग करके निम्नांकित के मान ग्याद कीजिए तो चलिए इसको copy पहल करते हैं तो 51 square है तो इसको 51 को तोड़ सकते हैं 50 plus 1 में तोड़ सकते हैं तो देखिए इसमें formula लग गया a plus b का whole square तो a square plus b square plus 2ab 2ab मतलब 2 into 50 into 1 ठीक है तो 50 दुना 100 100 एकम 100 तो यह हो जाएगा आपका पच्चिस सो प्लस 1 प्लस 100 तो उत्तर आगे आपका 2601 इसी तरह 99 का देख लिजेए 99 किसके करीब में है 100 के करीब में तो 100 minus 1 कर देंगे तो 100 minus 1 का whole square कर दिया है तो इसको solve कर लिजे a square plus b square minus 2ab तो इसको solve कर लिजे 100 का square है 10,000 एक का square है 1 और 2ab मतलब 2 into 100 into 1 तो यह हो जाएगा minus 200 तो इसका से उत्तर आएगा 9801 9801 अगला देखिए 95 square तो 100 minus 5 square इसका whole square कर दीजे 10,000 और 5 के square करेंगे तो 25 अब 2ab करेंगे तो 2 into 100 into 5 तो इसमें क्या जाएगा इसका गुड़ा करेंगे तो 200 गुड़ा करेंगे तो 200 गुड़ा 5 मतलब 1000 तो 10,000 प्लस 25 माइनस 1000 आएगा आपका उत्तर 9,025 ओके तो चलिए आगे देखते हैं अगला प्रस देखे 52 गुड़े 48 का मल्टिप्लाई करना है तो 52 और 48 दो 50 के करीब में तो इसको तोड़ेंगे 50 प्लस 2 और इसको तोड़ेंगे 50 का स्क्वाइर 25,2 का स्क्वाइर 4 तो 25 में 4 गटा दिये तो उत्तर आगे आपका 2496 ओके दोस्तों चलिए बढ़ते हैं अगले प्रस एक्स प्लस 3 तथा एक्स माइनस 3 का गुड़ाल करना है तो वही इसमें भी फॉर्मल लग रहा है एक ब्रैकेट में एक ब्रैकेट में ए माइनस भी तो इसका जो आएगा वो a स्क्वाइर माइनस b स्क्वाइर ओला फर्म में रहागेगा तो इसका आएगा x स्क्वाइर माइनस 3 स्क्वाइर मतलब x स्क्वाइर माइनस 9 3 का स्क्वाइर क्या होता है नो होता है तो x स्क्वाइर माइनस 9 इसका उतर आएगा option नंब square कर दिए, squaring both side कर दीजे चलिए देखते हैं इसको कैसे देखिए, इसका जब square किया तो यह आगे a square कर दिया तो इसका a square minus b square a minus b का whole square है तो a square plus b square minus 2ab और इधर कर दिया 3 by 2 का whole square कर दिया तो 9 by 4 आगिया आगे देखते क्या करना है अब x square plus 1 by x square minus 2 equal to 9 by 4 हो गया तो यह जो 2 है, इसको इस तरफ ले जाएंगे यह minus में तो इधर जाएगा तो plus में हो जाएगा, तो देखिए यह plus में हो गया 9 by 4 plus 2 अब इन दोनों का लासा ले लेंगे 4 और 2 के नीचे 1 है, तो 4 और 1 का लासा ली है, तो 4 आ गया उपर आ जाएगा 9 और नीचे आ जाएगा 1 4 जा 4, 4 2 जा 8 तो 9 plus 8 upon 4 तो 9 plus 8 upon 4 हो जाएगा 17 by 4 ओके दोस्तों, तो यह हुआ x square plus 1 by x square का जो उत्तर आया 17 by 4 अब अगला प्रशन है, x plus 5 का whole square करना है तो x square plus 25 plus 2a भी होता है तो plus 2 5 x 2 into 5 into x तो मतलब होगे 10 x x square plus 25 plus 10 x इसका सही उत्तर है ओके दोस्तों, तो यह थे इस चैप्टर से संबंदे 13 आति महत्पुर्प्रशन जो मैंने लगबग सारे कंप्लेट करा दिया है और आपको उच्छे समझ में आ भी होगे अगर नहीं समझ में आ है तो प्लीज वीडियो को दुबारा देखे ताकि एक एक कोश्चन आप से समझ में आ जाए और एक भी कोश्चन आप से एक्जाम में गलत ना हो ओके दोस्तों बढ़ते हैं विशेश प्रस्ट की तरफ विशेश प्रस्ट का आपका उत्तर नीचे कमेंड बाक्स में कमेंड करके जरूर बता दीजे ओके दोस्तों वीडियो को लाइक करें शेयर करें और इस प्रस्ट का उत्तर नीचे कमेंड बाक्स में कमेंड करके जरूर बता है चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरू दबाएं ताकि आनले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए और इन सारे प्रशनों का उत्तर मैंने अपनी वेबसाइड पर अप्लोड कर दिया है डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वेबसाइड का आप वहाँ पर जाकर सारे प्रशनों के उत्तर देख सकते हैं ओके दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियम तक के लिए जै हिंद जै भारत